हेलो फ्रेंड्स यहाँ पर हम देखेंगे कस्टमर द्वारा आर्डर कैसे प्लेस किया जाएगा और ट्रेकिंग कैसे होगी इसके लिए स्टोर लिंग पर क्लिक किजिए मेनू पेज पर आप सभी आटम्स की जनकरी पाएंगे जैसे की उनकी इमेजेस, रेट या उनकी करना है, और पेज ओपन हो जाएगा, यहाँ पर आपका कॉंट्रेक्ट नमबर नाम मेंशन करना है, बाकि ऑप्शन जैसे की पिक अप डिलिवरी जो फैसिलिटी चाहिए उसे सिलेट करना है, आपके कैश या ओनलाइन पेमेंट करोगी वह सिलेट करना है, और करते समय सब्सक्राइब करने के बाद प्लेस ओडर बटन पर क्लिक करे, और डिटेल्स में फाइनल ओडर आपसे कंफम किया जाएगा, और कैंसल अप्शन अवेलेबल होगा, किसी कारण वश अगर आपका ओडर कैंसल करना रहा, तो आप वैलिट रिजन देकर ओडर को कैंसल कर सकते है, यहाँ पर दिये गए UPI आप्शन से आप ऑनलाइन पेमेंट भी कर सकते है, अभी थोड़ा वेट करेंगे, यह हमारी कस्टमर स्क्रीन है, तो अभी हम देखेंगे कि स्टोर ओनर को आडर कैसे रिसी होगा, और वो ट्रैक कैसे किया जाएगा, स्टोर ओनर को OG Food Dashboard ओपन क पेज में जाने के बाद वहाँ order details दिखेंगे, वहाँ order number, item का नाम, total value यह सभी जानकरी अवेलेबल रहेगी, store owner को confirm बटन पर क्लिक करके order confirm करना है, यह जानकरी order history में customer को दिखेगी कि order confirm हो गया है, order अगर kitchen के लिए process होता है, तो वह customer को order history में mention होगा, जैसे कि यहाँ पर दिख रहा है, in kitchen, item ready होने के बाद, delivery के लिए store owner द्वारा forward करने पर, customer order history में भी highlight होगा, जैसे कि यहाँ दिख रहा है, on the way, delivery confirm होने पर यहाँ पर order status रहेगा, delivered, order page में हम previous order की history चेक कर सकते हैं, जिनके पूरे details यहाँ पर रहेंगे, धन्यवाद